Question tokenization of card services से रिलेटेड है। पहला ऑप्शन कह रहा है कि टोकनाइजेशन सबके लिए मैंडेटरी है, सारे कस्टमर्स के लिए। दूसरा ये कि मर्चेंट्स जो होते हैं वो टोकन जनरेट करते हैं। और तीसरा ये कि कोई भी ट्रांजैक्शन और या फिर पेमेंट चेन जो है उसमें कोई भी जो है एक्चुअल कार्ड डेटा को स्टोर नहीं कर सकता। तो तीनों ही ऑप्शन इनकरेक्ट है, नन ऑफ द आंसर है। एक जुलाई 2022 से ये स्टार्ट हो गया है अब, क्योंकि आरबीआई ने मैंडेट किया था कि हर टाइम पेमेंट करते हुए या तो आप फुल कार्ड डिटेल्स भरिए, जैसे कि name, date of expiry, CVV number, या फिर टोकनाइजेशन ऑप्ट करिए, ताकि क्योंकि जो मर्चेंट वेबसाइट है या फिर मर्चेंट की जो ऐप है वहाँ से जो भी कार्ड के डिटेल्स हैं उन्हें डिलीट कर दिए जाएंगे फॉर एनहेंस्ड कार्ड सिक्योरिटी। तो एक जुलाई 2022 से ये स्टार्ट हुआ है और आरबीआई का कहना है कि कोई भी एंटिटी ट्रांस कार्ड ट्रांजैक्शन या फिर पेमेंट चेन में जो कार्ड इशूअर या फिर कार्ड नेटवर्क्स हैं जैसे मास्टर कार्ड, वीज़ा, रुपे, इनको हटाकर और कार्ड इशूअर बैंक्स होते हैं इनको हटा करके कोई भी और अगला इंसान कार्ड के डिटेल्स को और जो भी डेटा है उसको स्टोर नहीं कर सकता। तो ये जो तीसरा ऑप्शन था कि no entity in the card transaction और payment can store the actual card data, तो ये गलत हो जाएगा क्योंकि बैंक और ये भी मास्टर कार्ड, वीज़ा, रुपे वाले लोग ये कार्ड डेटा को स्टोर कर सकते हैं। दूसरी बात ये कि टोकनाइजेशन जो है मैंडेटरी नहीं है कस्टमर्स के लिए। कस्टमर जो है वो चूज़ कर सकता है टोकनाइजेशन और नहीं भी कर सकता है। अगर नहीं करेगा तो बार बार जब भी वो पेमेंट करेगा तो फुल कार्ड नंबर जो सोलह डिजिट का होता है, CVV number, date of expiry, हर बार फिल कर करके वो पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और टोकनाइजेशन का मतलब ये होता है कि जो एक्चुअल कार्ड डिटेल्स हैं उसको अल्टरनेट कोड से रिप्लेस कर दें, उनको टोकन मिल जाएगा जो कि यूनिक कॉम्बिनेशन होगा कार्ड का और टोकन रिक्वेस्टर का, जो भी टोकन लेना चाहता है, ठीक है। और ये कौन करेगा, ये जो बैंक्स हैं या फिर ये मास्टर वीज़ा रुपे कार्ड वाले। और अभी के लिए जो फीचर है टोकनाइजेशन का वो केवल मोबाइल फ़ोन्स और टैबलेट्स के लिए ही है। जो कार्ड इशूअर या फिर कार्ड नेटवर्क्स हैं वो ऑफन टोकनाइजेशन सर्विसेज ऑफर कर सकते हैं और उनको टोकन सर्विस प्रोवाइडर टीएसपीज़ कहा जाता है, बैंक्स और मास्टर कार्ड वीज़ा रुपे वाले लोगों को, ठीक है। टोकनाइजेशन जो है इंक्रिप्शन से अलग है। इंक्रिप्शन में क्या होता है कि उसे हम डीकोड कर सकते हैं, डिक्रिप्ट कर सकते हैं की की मदद से, कोई भी कर सकता है क्योंकि वो मैथमेटिकल फॉर्मूला होता है। लेकिन टोकनाइजेशन को रिवर्स नहीं किया जा सकता क्योंकि उसका कोई भी मैथमेटिकल रिलेशनशिप नहीं है, ठीक है, और उसके ओरिजिनल नंबर में। तो ये टोकनाइजेशन से रिलेटेड था।